हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज की जो रीडिंग है वो आपके उस टॉपिक के ऊपर है जो आपने आज तक यहाँ मेरे चैनल पर तो नहीं देखी होगी। आज मैं आपको एक ऐसी रीडिंग देने वाली हूँ कि आपका जो आप सोचते हैं कि आप क्या कर सकते हैं पर वो कर नहीं पा रहे, वो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके पीछे आप बहुत ज़्यादा तड़प रहे हैं, जिसके पीछे आप बहुत ज़्यादा पागल हो रहे हैं कि ये मुझे मिलना चाहिए, ये मुझे करना है, तो वो कौन सी ऐसी चीज़ है और उसके लिए गाइडेंस क्या है। यहाँ पर आपके सामने थ्री पाइल्स हैं और सबसे फर्स्ट पाइल में ब्लैक कलर की एंजल क्रिस्टल है और ये आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आप सेकंड पाइल चूज़ करना चाहते हैं वहाँ एमेथिस्ट एंजल क्रिस्टल आपको नज़र आएंगी, ये आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आप थर्ड पाइल को चूज़ करना चाहते हैं तो वहाँ पर वाइट कलर की क्रिस्टल एंजल हैं, आप उनको भी चूज़ कर सकते हैं। तो ये थी आपकी पाइल्स की बात जो मैंने यहाँ पर की है कि थ्री पाइल्स हैं, तीनों में से आपको जो अच्छी लग रही है आप उसे चूज़ कीजिए। अब हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले इस टॉपिक की कि अगर आप टैरो सीखना चाहते हैं, अगर आप इसी तरह से जिस तरह से मैं यहाँ पर टैरो की डिटेल्स आपको देती हूँ या रीडिंग्स करती हूँ, आप उसी तरह से टैरो को सीखना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। सेकेंड अक्टूबर से इसका नेक्स्ट बैच स्टार्ट हो रहा है। ये बिल्कुल सर्टिफाइड कोर्स है और आप इसको ज्वाइन करके टैरो को बहुत आराम से सीख सकते हैं। सिंपल और सरल लैंग्वेज में, हिंदी भाषा में आपको टैरो मैं सिखाऊंगी। तो चलिए इसका हिस्सा बनिए और मेरे साथ ज्वाइन कीजिए टैरो के स्पिरिचुअल वर्ल्ड में, मेरे साथ इस जर्नी में आगे बढ़िए। आपका स्वागत है। अब बात करते हैं आज की रीडिंग के बारे में। जिन्होंने थ्री पाइल्स में से किसी भी एक पाइल को सिलेक्ट किया है, आप किस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं, क्या चीज़ आपको चाहिए, किसके लिए आप वरिड रहते हैं, क्या आप नहीं ले पा रहे हैं, आज उसकी बात करते हैं। जिन्होंने ब्लैक कलर की क्रिस्टल एंजल को चूज़ किया है उनकी रीडिंग करते हैं। फर्स्ट पाइल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर है two of wands, ten of wands और टेन ऑफ स्वॉर्ड्स और इसके साथ है फोर ऑफ कप्स। तो यहाँ पर रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी एनर्जीज यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही हैं डिफरेंट तरीके की। यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए जो सबसे पहले दिखाई दिया, जो सबसे पहले मेरा ध्यान जिसने अट्रैक्ट किया है वो है कि आपने कुछ ऐसा प्रोजेक्ट साइन किया था, कुछ ऐसा काम आपने सोचा था जिसे आप करने ही वाले थे कि आपके ऊपर किसी चीज़ का इतना बड़ा प्रेशर हुआ या किसी ने आपके ऊपर धोखा किया जिसकी वजह से आप उसे कर ही नहीं पाए। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, बहुत बड़ी आपकी सोच थी, बहुत ज़्यादा आपने सोच लिया था उस काम के लिए जिसके बारे में आप बार बार सोचे जा रहे थे और आप उसे इम्प्लीमेंट करने ही वाले थे, पर आपके लिए जो प्लानिंग्स आपने की थी आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए, तो जिसकी वजह से आप बहुत वरिड हैं। कुछ लोगों के लिए मैं यहाँ पर फाइनेंशियल देख सकती हूँ और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर मैं इसको भी देख पा रही हूँ कि फैमिली प्रेशर बहुत ज़्यादा था या फैमिली में कुछ ऐसी बात हुई जिसकी वजह से आप उस प्रोजेक्ट को नहीं कर पाए, आप उस काम को नहीं कर पाए, तो जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा तड़प रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप में इतना प्रेशर आया हुआ है इस समय पर कि आप उसको झेल नहीं पा रहे। आपको लगता है कि ये चीज़ तो आप कभी नहीं कर पाएंगे, पर आपको इस दर्द से गुज़रना होगा, आपको इस दर्द से गुज़र जाना होगा। आपको ये देखना है कि आपके पास है क्या, आपके पास जो है आप उसे एंजॉय करने की कोशिश करें। आपके पास जो है अभी आप उसके साथ रहें, अभी आप वो मत सोचें जो आपने नहीं लिया है या आपको नहीं मिला है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा टाइम होता है जब आप बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और आपको वो चीज़ें दिखती ही नहीं जो आपके पास है। अभी प्लानिंग्स का टाइम है, आप अपनी और प्लानिंग्स कीजिए, अभी आप और सोचिए। ये टाइम है बहुत सारी मेडिटेशन का, ये टाइम है मनन करने का, ये टाइम है सोचने का कि जो अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आई आप उसे एक्सेप्ट क्यों नहीं कर पाए, रीज़न क्या रहे, क्या प्रेशर रहे फैमिली के या आसपास के लोगों के, या किसी ने आपको धोखा दिया, डिच किया, या क्या प्रॉब्लम आपकी ऐसी रही। तो बैठिए थोड़ी देर, उसको मनन कीजिए और उसको री इवेलुएट करके फिर से आगे बढ़िए। सेल्फ मेड टैरो से जो बैलेंस निकल कर आया है तो वो भी यही दिखाता है कि you have to balance your energies, you have to balance your aura, you have to balance your circumstances. तो आपको ये करना होगा। अगर आप इसको नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को खो देंगे जिनके बारे में आप बहुत सोच रहे हैं, बहुत तड़प रहे हैं। अगर आपको री इवेल्युएट करना है तो करें, इस टाइम पर मेडिटेट करें, बैठें, सोचें, मनन करें। ये आपके सोचने का समय है पर प्रेशर लेने का समय नहीं है, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए आपको यहाँ पर बहुत काम रहना है, बहुत बैलेंस्ड रहना है, बैलेंस्ड एनर्जी के साथ। देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स भी यही दिखा रहा है, बैलेंस भी यही दिखा रहा है कि आपको चीज़ों को बैलेंस करके ही आगे चलना होगा, नहीं तो वो चीज़ें आपको कभी नहीं मिलेंगी। यहाँ पर टेन ऑफ स्वॉर्ड्स ये दिखाता है कि कुछ पेनफुल आपके साथ चल रहा है, बहुत ज़्यादा डीप आपको हर्ट हुआ है, बहुत ज़्यादा प्रेशर आपने महसूस किया है। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ही एनर्जीज ऐसी मिल रही हैं इस समय पर जो पेनफुल हैं। मैं मान लेती हूँ कि आपके साथ दर्द बहुत बड़ा है, पर इसको आपको झेल लेना होगा। जितना आप दर्द को झेल लेंगे, आने वाला टाइम उतना ही निखर कर आपके सामने आएगा, उतना ही आप अपनी चीज़ों को कर पाएंगे। तो यही आपके लिए यूनिवर्सल गाइडेंस है कि जिस चीज़ के लिए आप तड़प रहे हैं उसके लिए थोड़ा मनन करें, उसके बारे में सोचते हुए मनन करें। जितना आप सोच कर विचार कर आगे बढ़ेंगे उतना ही आप एक निखरती हुई प्रतिभा के साथ आगे निकल कर आएंगे, निखर कर आगे निकल कर आएंगे। तो ये थी हमारी पाइल नंबर वन की रीडिंग।
अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगी हो, अगर आपको कुछ गाइडेंस मिली हो, अगर आपको कुछ मैसेज मिला हो, तो मुझे आप कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स जब मैं पढ़ती हूँ कि आपके साथ ये चीज़ें रेजोनेट होती हैं या आपको ये रीडिंग्स अच्छी लगती हैं, तो मुझे बहुत इंस्पिरेशन मिलती है और बहुत सारी रीडिंग्स आपको देने के लिए। आप अपने टॉपिक मुझे लिख कर भेज सकते हैं कि आप और कैसी रीडिंग्स को देखना चाहते हैं, तो मैं उनकी रीडिंग्स भी आपको देने की कोशिश करूँगी। अब बात करते हैं पाइल नंबर टू की। चलिए अब देखते हैं कि आप किस बात के लिए बहुत ज़्यादा वरिड हैं, तड़प रहे हैं और क्या आप लेना चाहते हैं जो अभी तक आपको नहीं मिला है। यहाँ पर आपके लिए है first card seven of wands, second card है एस ऑफ पेंटिकल्स और थर्ड कार्ड है फाइव ऑफ पेंटिकल्स और इसके साथ साथ है आपके लिए लेजीनेस। चलिए इसको डिटेल करते हैं कि क्या निकल कर आपके लिए आया है universal message. Seven of wands यहाँ पर दिखा रहा है कि कुछ चैलेंजेस, कुछ कॉम्पिटिशन्स, कुछ ऐसी एनर्जीज आपके लिए रही हैं जो आप फेस कर रहे हैं। आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा इस समय पर परेशान हैं और फाइनेंशियली आप चाहते हैं कि कुछ आपको यहाँ पर जो मिलना चाहिए था वो शायद नहीं मिला, तो इसके लिए आप बहुत ज़्यादा वरिड हैं। यहाँ पर सेवन ऑफ वॉन्ड्स दिखाता है कि कंपटीशन जो भी रहा, चैलेंजेस जो भी रहे, आपको हार नहीं माननी है, आपको लड़ना है। आपको फाइनेंशियली अगर आपको लगता है कि वो चीज़ें आपको नहीं मिली जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा सोच रहे थे, जो आपके सामने थी, पर आप उनको ले नहीं पाए, वो आपको नहीं मिली, पर अब आपको फिर से कोशिश करनी है, आपको बार-बार कोशिश करनी है और एक टाइम ज़रूर आएगा जब वो आपके हाथ में होंगी, जब आपके हाथ में वो प्रोजेक्ट होगा, जब आपके हाथ में वो चीज़ होगी जिसके लिए आप सोच रहे हैं। देखिए लेजीनेस निकल कर आया है तो कुछ लोग बहुत लेज़ी हैं, सिर्फ सोचते हैं, बहुत ज़्यादा स्टेबल एनर्जी है, वो एक्शन कम लेते हैं, बस चैलेंजेस को फेस करते हैं। तो यहाँ पर स्टेबिलिटी को आपको छोड़ना होगा, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना होगा। आप में एनर्जी है, आप में पैशन है, आप में जुनून है, पर आप अपनी लेजीनेस को त्यागते नहीं हैं। आप बहुत ज़्यादा लेज़ी होकर बैठे रहते हैं और फिर सोचते हैं कि काम शायद खुद हो जाएगा। तो ऐसा मत कीजिए। यही आपके लिए यूनिवर्सल मैसेज है कि आपको इसको छोड़ना है, इसे रिलीज़ करना है और जो भी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आने वाली है वो आपको एक्सेप्ट करनी है और उठना है, अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना है। जब तक आप उससे बाहर नहीं आएंगे तब तक आपको चैलेंजेस ही मिलेंगे और उन चैलेंजेस को फिर आप फेस करते करते थोड़ा थक जाएंगे। तो ये चीज़ अगर आप नहीं चाहते हैं तो आपको भरपूर कोशिश करनी चाहिए। ये टाइम आपका है और यूनिवर्स आपको कह रहा है कि वो आपके साथ है। आपके लिए वो एनर्जीज भी दिखाई दे रही हैं मुझे। एस ऑफ पेंटिकल दिखाता है कि आपके लिए अच्छी गाइडेंस है, आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल सकती हैं अगर आप कोशिश करेंगे। आपको खुद को इम्प्रूव करना है, खुद पर कॉन्फिडेंस रखना है, खुद पर बिलीव करना है।
और इसके साथ साथ आपको अपने ग्राउंड को होल्ड करके रखना है। इसका मतलब ये है कि आपको अपनी पोजीशन को नहीं छोड़ना, आपको अपने हौसले को नहीं छोड़ना, आपको उन चीज़ों को पकड़ कर रखना है जो आपकी स्ट्रेंथ है। यहाँ पर इस बात को ज़रूर समझिएगा आप, आपको वो चीज़ें नहीं छोड़नी, हमेशा फाइट करते रहना है, क्योंकि बैलेंस करके ही और अपनी लेजीनेस को त्याग कर ही आप जीवन में वो चीज़ें पा सकते हैं जिसके लिए आप सोच रहे हैं और बहुत तड़प रहे हैं और पाना चाहते हैं। तो इसके लिए यूनिवर्सल गाइडेंस आपके लिए ये है कि उठिए और अपने कंफर्ट जोन से बाहर आइए, कोशिश कीजिए, खूब सारी कोशिश कीजिए, तभी आप इससे बाहर आ पाएंगे। ये थी हमारी पाइल नंबर टू की रीडिंग। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो मुझे बता सकते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। आपके कमेंट्स जब मैं पढ़ती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। Thank you so much. आगे बढ़ते हैं पाइल नंबर थ्री की तरफ, जिन्होंने यहाँ पर वाइट कलर की क्रिस्टल एंजल को चूज़ किया है। आपके लिए, आप किस बात के लिए तड़प रहे हैं, क्या आप पाना चाहते हैं, क्या आपको वो मिलेगा या आपको क्या यूनिवर्सल गाइडेंस है, चलिए जानते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो कार्ड्स निकल कर आए हैं, फर्स्ट कार्ड है the sun card, my favourite card. मुझे बहुत पसंद है ये, क्योंकि सन की एनर्जीज़ बहुत प्योर एनर्जीज़ मानी जाती हैं और ये मेरा फेवरेट कार्ड है। इसके रिज़ल्ट्स मुझे बहुत अच्छे मिलते हैं। तो आगे है क्वीन ऑफ कप्स और इसके साथ साथ है थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स। और नेक्स्ट कार्ड जो मेरे अपने Tarot कार्ड से निकल कर आया है वो है एक्सट्रोवर्ट। चलिए डिटेल करते हैं इसको। यहाँ पर आपके लिए कुछ ऐसा है जो आपको बहुत इमोशनली हर्ट कर रहा है। हो सकता है किसी किसी के लिए कोई ऐसा मैसेज आने वाला था जो आपको बहुत खुशी देने वाला था और आपके लिए थर्ड पार्टी सिचुएशन सामने आई, तो रिश्ते में कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर आप फेस कर रहे हैं इस टाइम पर, ये भी मैं देख सकती हूँ। पर यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं देख पा रही हूँ। थर्ड कार्ड जो आपके लिए निकल कर आया है वो है थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स। ये आपके लिए थोड़ा सा हर्ट का इशू हो सकता है जिसके लिए आप बहुत परेशान हैं, बहुत तड़प रहे हैं, पर जल्दी ही ये सॉल्व हो जाएगा, रिजॉल्व हो जाएगी सारी आपकी प्रॉब्लम और जल्दी ही आपको एक गुड मैसेज मिलने वाला है। तो आपको प्रॉब्लम को फेस नहीं करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, बहुत ज़्यादा घबराइए नहीं। अपने दिल पर जो आपको चोट लगी है वो जल्दी ही भर जाएगी, जो भी हर्ट आपको हुआ है वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा। इसका रीज़न भी है कुछ कि जो लोग थर्ड पाइल को चूज़ किए हैं उनके लिए यहाँ पर वो बहुत एक्सट्रोवर्ट हैं, वो अपनी हर दिल की बात हर किसी से कहते हैं, उनको बोलने की बहुत ज़्यादा हैबिट है। तो यहाँ पर ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ जिसकी वजह से लोग कभी-कभी उनके पीछे बात करते हैं या उनको हर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो अपने दिल को सबके सामने खोल के मत रखिए। ऐसा करने से सबको आपकी बातें पता लग जाती हैं और वो आपके साथ गलत तरीके से डील कर सकते हैं।
तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर एक और बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, थर्ड पाइल जिन्होंने चूज़ किया है, कुछ लोगों के लिए यहाँ पर बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आपको आ सकती है। मुझे लगता है कि जिन लोगों ने इसको चूज़ किया है वो लोग अपने घर में बेबी का वेट कर रहे हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ उनको मिलने वाली है। तो बस आपको एक बात मैं ज़रूर कहूँगी, जो लोग इस बात के लिए वेट कर रहे हैं, आपके लिए अच्छा मैसेज है, पर आपको थोड़ा प्रिकॉशन भी लेना है। थोड़ा सा ध्यान से अपने ध्यान रख के चलिएगा और अपने लिए थोड़ी प्रिकॉशंस लेकर चलें। आपको छोटी-छोटी बातों पे वरी नहीं करना चाहिए, आपको एक प्योर सोल के आने की वेट करनी चाहिए और उसको आने के लिए जैसे आप वेट कर रहे हैं, आपको कुछ अच्छे काम करने चाहिए। कुछ आप स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ें, कुछ आप मंत्र जाप करें जिससे आपके बेबी को हेल्थ मिले। यहाँ पर थोड़ी सी एनर्जी मैं ये देख पा रही हूँ कि कहीं आपको छोटी-छोटी बातें बहुत ज़्यादा हर्ट करती हैं जो आपके बेबी पर भी गलत असर डाल सकती हैं। तो इस बात का ध्यान रखें, छोटी-छोटी बातों से दिल को दुखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग आपके आसपास हैं वो आपसे प्यार करते हैं और आपको इस बात को समझना चाहिए। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर शादी भी हो सकती है। छोटे-मोटे मनमुटाव के बाद आपकी शादी के होने के चांसेस हो सकते हैं। तो अपने मनमुटाव को दूर रखिए, अपनी प्रॉब्लम्स को दूर रखिए। ये छोटी-छोटी चीज़ें देखिए हर जगह पर चलती रहती हैं, पर इसको बड़ा नहीं बनाना चाहिए। एनर्जीज़ आपके लिए बहुत अच्छी हैं, आपको गुड न्यूज़ मिलने वाली है। तो जिस बात के लिए आप तड़प रहे हैं, परेशान हैं, वो हो जाएगी। आपको बहुत ज़्यादा वरी की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर ये रीडिंग आपके लिए बहुत पॉजिटिव रीडिंग थी। तो आपको यूनिवर्स यही गाइड कर रहा है कि अपने मन की बात मन में रखें, जल्दी किसी को नहीं बताएँ जब तक वो पूरी नहीं हो जाती, दिल को खोल के नहीं रखें क्योंकि फिर दिल टूट सकता है। तो इसका ध्यान रख के ही आपको किसी के साथ बात करनी चाहिए। ये थी हमारे पाइल नंबर थ्री की रीडिंग। अगर आप पर ये रेजोनेट की हो, आपको अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ऐसी ही रीडिंग्स को देखने के लिए चैनल पर अपना प्यार बनाए रखें और इसी तरह से रीडिंग्स का जवाब देते रहें। Thank you.